गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पार्ट बीस, ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से का शेष भाग पढ़ेंगे। प्रतिद्वंद्विता का एक और रूप यहाँ लेखक ने प्रस्तुत किया है। उन्होंने लिखा है कि ईर्ष्या का संबंध प्रतिद्वंद्विता से होता है, क्योंकि भिखमंगा करोड़पति से ईर्ष्या नहीं करता। यह एक ऐसी बात है जो ईर्ष्या के पक्ष में भी पड़ सकती है, क्योंकि प्रतिद्वंद्विता से भी मनुष्य का विकास होता है। किंतु अगर आप संसार व्यापी सुयश चाहते हैं तो रसेल के मतानुसार शायद नेपोलियन से स्पर्धा करेंगे, मगर याद रखिए कि नेपोलियन भी सीजर से स्पर्धा करता था और सीजर सिकंदर से तथा सिकंदर हरक्यूलिस से, जिस हरक्यूलिस के बारे में इतिहासकारों का ये मत है कि वह कभी पैदा ही नहीं हुआ। आगे वे लिखते हैं, ईर्ष्या का एक पक्ष सचमुच ही लाभदायक हो सकता है, जिसके अधीन हर आदमी, हर जाति और हर दल अपने को अपने प्रतिद्वंद्वी का समकक्ष बनाना चाहता है। किंतु यह तभी संभव है जबकि ईर्ष्यालु व्यक्ति यह महसूस करता है कि कोई चीज़ है जो उसके भीतर नहीं है, कोई वस्तु है दूसरों के पास, किंतु वह यह नहीं समझ पाता कि इस वस्तु को प्राप्त कैसे करना चाहिए और गुस्से में आकर वह अपने किसी पड़ोसी मित्र या समकालीन व्यक्ति को अपने से श्रेष्ठ मानकर उससे जलने लगता है, जबकि वे लोग भी अपने आप से शायद वैसे ही असंतुष्ट हो। हमें लगता है कि प्रतिद्वंद्वी के पास सब कुछ है जो मेरे पास नहीं है, लेकिन हो सकता है कि उसका भी कोई प्रतिद्वंद्वी हो, वह भी किसी और से ईर्ष्या करता हो, किसी और से आगे बढ़ने की इच्छा रखता हो। लेखक आगे लिखते हैं कि आपने यह भी देखा होगा कि शरीफ लोग अक्सर यह सोचते हुए अपना सिर खुजलाया करते हैं कि फला आदमी मुझसे क्यों जलता है, मैंने तो कुछ नहीं बिगाड़ा उसका, फिर अमुक व्यक्ति, वह व्यक्ति इस कदर मेरी निंदा में क्यों लगा हुआ है। सच तो ये है कि मैंने सबसे अधिक भलाई उसी की की है। ये सोचते हैं मैं तो पाक साफ हूँ, मैं बिल्कुल साफ हूँ, मेरे में कोई कमी नहीं है, मैं निंदा नहीं करता और साफ दिल का हूँ, मुझमें किसी भी व्यक्ति के लिए दुर्भावना नहीं है, बुरी भावना नहीं है, मैं किसी के लिए बुरा नहीं सोचता, बल्कि अपने दुश्मनों की भी मैं भलाई ही सोचा करता हूँ। फिर ये लोग मेरे पीछे क्यों पड़े हुए हैं? मुझमें कौन सा वह ऐब है जिसे दूर करके मैं इन दोस्तों को चुप करा सकता हूँ? ईश्वर चंद्र विद्यासागर जब इस तजुर्बे से होकर गुजरे तब उन्होंने एक सूत्र कहा, तुम्हारी निंदा वही करेगा जिसकी तुमने भलाई की है।
और नीत्से जब इस कूचे से होकर निकला, तब उसने जोरों का एक ठहाका लगाया और कहा कि यार, ये तो बाजार की मक्खियाँ हैं जो अकारण हमारे चारों ओर भिनभिनाया करती हैं। नीत्से ने मक्खियाँ निंदकों को कहा है। ये सामने प्रशंसा और पीछे पीछे निंदा किया करती हैं। हम इनके दिमाग पर बैठे हुए हैं। ये मक्खियाँ हमें भूल नहीं सकती और चूँकि ये हमारे बारे में बहुत सोचा करती हैं, इसलिए ये हमसे डरती हैं और हम पर शंका भी करती हैं, हम पर हमेशा संदेह करती रहती हैं। जो निंदक हैं, निंदा करने वाले हैं, हमारे चारों ओर घूमते रहते हैं और किसी भी अच्छी चीज़ को देखकर वह उससे ईर्ष्या करने लगते हैं और वह दूसरों से बातें करते हैं। ये मक्खियाँ हमें सज़ा देती हैं हमारे गुणों के लिए, क्योंकि हमारे अंदर बहुत से गुण हैं, इसलिए ये हमसे जलते हैं और निंदा में लगे रहते हैं। ऐब को तो ये माफ़ कर देंगी, क्योंकि बड़ों के ऐब को माफ़ करने में भी एक शान है, जिस शान का स्वाद लेने को ये मक्खियाँ तरस रही हैं। ये मक्खियाँ अर्थात निंदा करने वाले लोग हमारे अंदर व्याप्त गुणों के लिए हमें सज़ा देते हैं और अवगुणों को माफ़ कर देते हैं। पाठ का शेष भाग हम कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।